सर्वपितृ अमावस्या। इस दिन सभी पितरों का श्राद्ध किया जाता है। पितृ अमावस्या को पितृ विसर्जनी अमावस्या या महालया भी कहा जाता है। ऐसा कहा जाता है कि इस अमावस्या को पितृ अपने परिवारजनों के घर पर श्राद्ध की इच्छा लेकर आते हैं। अगर उन्हें पिंडदान ना दिया जाए तो वह श्राप देकर चले जाते हैं। इसीलिए श्राद्ध जरूर करना चाहिए। पितृपक्ष की समाप्ति अश्वनी माह के कृष्ण अमावस्या को सर्वपितृ श्राद्ध अमावस्या को होती है। अगर किसी को भी अपने स्वर्गवासी परिवार के सदस्य यानी पितरों की श्राद्ध की तिथि मालूम ना हो तो वह सर्वपितृ अमावस्या को श्राद्ध कर सकते हैं। पितृपक्ष के आखिरी दिन का काफी महत्व होता है। अपने पितरों की आत्मा की शांति के लिए स्नान, दान, तर्पण आदि करना चाहिए। पितृ पक्ष अमावस्या को किसी पवित्र नदी में स्नान करना चाहिए। अगर ऐसा संभव ना हो तो अपने स्नान के जल में पवित्र नदी का जल मिलाकर स्नान करें। संध्या के समय अपनी क्षमता अनुसार दो, पांच अथवा सोलह दीप भी प्रज्वलित करने चाहिए। अपने पूर्वजों के प्रति अपना प्रेम प्रकट करने के लिए श्राद्ध किया जाता है। सर्वपितृ अमावस्या के दिन इन बातों का ध्यान अवश्य रखें। सर्वपितृ अमावस्या को स्नान आदि करने के बाद गायत्री मंत्र का जाप करते हुए सूर्य देव को जल चढ़ाएं। सर्वपितृ अमावस्या को बिना संकल्प के श्राद्ध पूरा नहीं माना जाता। हाथ में अक्षत, चंदन, फूल और तिल लेकर पितरों को तर्पण करें। श्राद्ध के लिए बने भोजन में से गाय, कौवे, कुत्ते, देव तथा चींटियों के लिए भोजन का अंश निकालें। उसके पश्चात अपने पितरों से अपने सुख समृद्धि की कामना करनी चाहिए। ब्राह्मण और गरीब को भोजन करवाएं और उन्हें दान भी दें। ऐसा करने से पितृदोष से मुक्ति मिलती है। सर्वपितृ अमावस्या के दिन जो व्यक्ति श्राद्ध कर्म कर रहे हैं, उन्हें बिल्कुल भी गुस्सा नहीं करना चाहिए। पितृपक्ष के दौरान श्राद्ध कर्म करने वाले व्यक्ति को आखिरी दिन पान नहीं खाना चाहिए। जो व्यक्ति अपने पितरों का श्राद्ध करता है, उसे ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। सर्वपितृ अमावस्या के दिन श्राद्ध कर्म करने वाले व्यक्ति को तेल और साबुन का प्रयोग नहीं करना चाहिए।
अपने घर आए अतिथि या फिर भिक्षा मांगने वाले को भोजन या पानी दिए बगैर ना जाने दें, क्योंकि आपके पितृ किसी भी रूप में श्राद्ध मांगने आ सकते हैं। इसीलिए किसी का भी अनादर ना करें। सर्वपितृ अमावस्या के दिन चना, मसूर, सरसों का साग, सत्तू, जीरा, मूली, काला नमक, लौकी, खीरा एवं बासी भोजन का सेवन नहीं करना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि कनागत में 16 दिन के लिए हमारे पितृ हमारे घर आते हैं और सुख शांति समृद्धि प्रदान करते हैं। वैसे तो सभी के लिए श्राद्ध अनिवार्य है, परंतु जिनकी कुंडली में पितृ दोष है उसे अवश्य ही अर्पण तर्पण करना चाहिए। श्राद्ध में श्रद्धा से कराया गया भोजन और पवित्रता से तर्पण किया गया जल ही श्राद्ध का आधार है। इसीलिए हमें ऐसा कोई भी कार्य नहीं करना चाहिए जिससे हमारे पितरों को दुख पहुंचे। ऐसी ही अन्य बातें, कथाएं, उपाय जानने के लिए हमारा चैनल Vastu shastra सब्सक्राइब करें। नमस्कार।